सिर्फ़ पंद्रह दस बारह रुपया रो खर्चो है एक थैली में डेढ़ किलो।
अच्छा इन थैलियों में कहीं कहीं गालीड़ो है की कर करनी चाहिए?
इनमें तो खाक लो गंवारी भूसी खाक लो।
तो ए हुक्का बोर कट काम आया करे ए भी बेचो?
हुका तो बहुत मीठा है खारक है जो बहुत अच्छा जिमने सबसे फ़र्स्ट हुकोड़ा बोर है।
आ कितना बिगोर में करियोड़ी है?
आ दो बीघों में।
अच्छा दो बिगोर में इनकम कितनी हो रही है आपरी? खम्मा गणी नमस्कार मैं गोपाल और आप देख रही हो Jhalko Jodhpur. आज मैं आयो हूँ बेरू गांव में और मारे साथ है किसान लक्ष्मणराम जी और यहाँ फार्म हाउस माते बेर रा पौधा लगाया है और एक तरीके हूँ चार पाँच साल पहले ये छोटा छोटा पौधा लगाया और आज छोटी सी भौरे मोइने खेती कर और बड़ो अनोखो काम करियो है और इनकम री एक बड़ी स्रोत है। एक तरीके हूँ काफ़ी अच्छी उत्पादन हो रही है बोरों री और इनकम री जिको स्रोत है वो भी खास बड़ो है। तो आप लक्ष्मण जी बातचीत कराला तो वीडियो ने एक बार शेयर ज़रूर कर दीजो और लास्ट तक ज़रूर बढ़िया रहीजो। हुक्म राम राम साहब आपने।
राम राम सा राम राम सा राम राम।
लक्ष्मण जी कितनी एज होगी आपरी?
मने एक छे सड़सठ साल
अच्छा Kheti badi करता हूँ कितना टाइम होगो?
चालीस साल है।
अच्छा Kheti badi में आप अनोखो प्रयोग करियो है ए का बोर रा पौधा है ए की कर लगाया और कितना साल होगा है बेर की खेती करता ना आपने?
पाँच साल हैगा बोर की खेती चालू करिया ने।
हम्म।
और पहला रुपई करी नी जने खाडा खोदाया एक महीनो दो फुट खाडा खोदाया।
हम्म। हम्म।
दो फुट खाडा खोदा न गर्मी रे महीने एक महीनो राखिया।
हम्म।
और राख न पछे पौधा छोपिया जने खाद भी जो मिला न हाथे धूड़ दे और वही दोरा बना दिया न बीस फुट रे छेती लगाया।
हम्म। हम्म।
और दो साल रे महीने थोड़ा हल्का हल्का आवता आवता तीज साल बहुत अच्छी फ़सल आउंड होगी।
अच्छा।
और भाव है जने एक साल तो पहली तीजी साल लाख रही पछे हवा रही और अब की साल हैगा डेढ़ लाख।
हम्म। अच्छा तो ए पौधा आप पौधा लगाया या यहाँ बीज लगाया?
नहीं चा इसको तो पहला बीज लगाया।
हम्म।
बीज लगाया पाला का कोंकड़ में छोटा बोर है नहीं उसका पालो लगाया। पाला रे माते ए, गोला बोरी कलम लान चढ़ाई काजरी वाला चढ़ान दी मन।
अच्छा तो काजरी रो सपोर्ट काफ़ी है।
काजरी रो सपोर्ट मैं सलाह ली पूरी के भाई किन तरह से करनी जन मन काजरी वाला कैसे हो कि इसके खाडा खोदो और गर्मी रे महीने लट हट मर जाए करे पछे आप पौधा लगाओ एन बरसात री मौसम आवे जन।
हम्म। हम्म। अच्छा आप रे हम खेत में कितना पौधा है लगभग?
अस्सी पौधा है।
अस्सी पौधा।
अच्छा तो ए जी का बोर है इन महीने आपकी दवाई छिड़काई करो आप?
दवाई छिड़क सिर्फ़ एक लट और एक फाल जड़े दो दवाई कर।
हम्म। और कितनी इनमें सिंचाई पानी की कितनी ज़रूरत होया करे?
पानी री सिंचाई तो चौमासा तो बिल्कुल कम है।
हम्म।
और गर्मी रे टाइम में महीने फरवरी में एक एक पौन फरवरी में दे दो और चैत बैसाख तीन पौन दे दो जन पचे बरसात डूब जा।
हम्म।
तीन चार पौन में रेडी रेट है। और खाड़ा बनाओ ये दोरा जो दौफुल पी जाया करे।
हम्म। हम्म। अच्छा मेन धोरा मतलब ये धोरी बनान पावनो चाहिए या फुहारे हम्म।
आ, पौधो है नी ये पौधा लागोड़ा है वो यूँ खाड़ो करो बीचे रह जा पौधा।
हम्म।
बीचे पौधा रह जा खाड़ो बन जाए इन हेड़ो पानी छोड़ा उन हेड़े जातो रे।
हम्म। तो हर साल ए पौधों जैसे थे उपज ले लो मातो बोर ले लो और उन बाद में भाई याने पौधा ने की कर देखभाल करनी चाहिए कवाची कटिंग करनी चाहिए?
हाँ। पचे पचे पौधा बोर है निउड़ जा नी सा जने कटिंग करो।
हम्म।
कटिंग कर दो जने पचे थोड़ी गोडाई ओडाई कर परी और पाई दो।
गुड़ाई करन पानी पाए दो।
हाँ।
तो याने कटिंग करन पछ बनाया करे।
हाँ कटिंग करन पछे पिलाऊं।
हम्म।
ये तो पहला नहीं पिलाऊं।
तो अब है जगह बोर की जगह बेचा करो आप?
मंडी जा जोधपुर अरे अटे गाँव में ही ले जाए।
हम्म। कई भाव जाया करें?
मंडी में पच्चीस हरू या तीस तक गया रोज रा भाव है कहीं बीस ही बिक जा।
बोर री आ जा तो हुक्का बोर भी आप राख्या करो हुकोन।
हुक्का बोरी चार पाँच कुंटल हुक्का बोरी नीचे जड़े देखो बे हुक्को वहाँ।
हम्म।
पायो रख दो पायो माथे सुखा दो।
हम्म। हम्म।
पालारी पायो है नी उन माथे हुकायो है।
हम्म। तो ए हुक्का बोर कट काम आया करे ए भी बेचो?
हुक्का तो बहुत मीठा है खारक है जो बहुत अच्छा ज़मीन है सबसे फ़र्स्ट हुकोड़ा बोर है।
हम्म।
अनाप लोग आवे के हुकोड़ा बोर पहला बुक करा रही है।
अच्छा पहले बुक करा रहे हैं।
अरे ये मैंने काजरी वाला दिया पाँच सात हज़ार ही चीज़ इसमें हुको ही दूँ।
हम्म। तो आपरे आज की बोर री खेती है आ कितना बिगोर में करियोड़ी है?
आ दो बीघों में
अच्छा दो बिगोर में इनकम कितनी हो रही है आपरी?
डेढ़ लाख री।
हर साल डेढ़ लाख री इनकम।
हाँ कहीं मौसम खराब है कम हो जाए बीच डेढ़ लाख री इन साल ही।
हम्म। अच्छा आपरे खेत रे महीने और कहन कहना पौधा लागोड़ा है?
और तो पच्चा एक तो गुंदा है माँ गन्नी है अमेरिका हूँ लाए लकड़ी है वे जाजो बने जो।
हम्म। आ, लक्ष्मण जी एक चीज बताओ जिका अपने किसान लोग देख रिया है बे लोग आपरे खेत रे महीने नई नई फ़सलों उगावनी चाहे नई योजनाओं रो लाभ लेवनो चाहे तो बिया ने किकर कहीं करनो चाहिए किकर जिकी ये मोटी संस्थाओं है काजरी है आफरी है जिकी कृषि वैज्ञानिकों री सलाह है बिया ने बाकी कर लेवनी चाहिए उन बारे में बताओ थोड़ो।
तो बहुत उन बारे में यूँ ऐसा कि काजरी हूँ लिया हुआ है पौधा
हम्म।
और फ्री देवे चालीस पौधा तो। आप रे खाडा खोदन लगाई दो तो बिल्कुल सरल काम है, क्योंकि खर्चो कम है। दो दो हज़ार पंद्रह सौ रुपये की दवाई लगे, लटरी है और फाल जड़नी है, दूजो कोई यार माथे खर्चो है नहीं, खूंटा ही है, पानी की पिलाई बिल्कुल कम है।
हम्म।
और बीचे आप मैं तो गई साल बीचे नहीं छूट है के जिसमें बीचे काचरा बाई दिया तो कोई पचपन हज़ार रही है। बीचे फ़सल ले सको और चौमासा के बीचे मोट है, गवार है, कुछ भी बीचे बा सके।
हम्म। तो अबे जी का किसान कोई बोल्डी और है जिका पौधा लगावनी चाहे, आप बे भी इनकम प्राप्त करनी चाहे, तो बे अगर कोई चलान आप रखना आवे तो आप सलाह देवोला?
देवाला सा ज़रूर देवाला, बहुत सरल काम है कि खर्चो कम है और दूजो बीमारी भी इनमें बिल्कुल कम है।
हम्म।
सिर्फ़ दो ही है, एक लट है, एक फाल जड़नी, दो ही दवाई आवे, सस्ती दवाई आड़ी कोई महँगी नहीं है।
अच्छा जी की अब खेती रो नयो ट्रेंड बदल रियो है, क्रांति आई है, लोग दवाइयों रो जिको कम प्रयोग करिया करे, तो आप कहीं जैविक खेती ने बढ़ावो?
जैविक खेती करूँ मैं, करूँ।
अच्छा, जैविक खेती अब पूरी टोटल जैविक है या थोड़ी आप रे खेत रो हिस्सो जैविक?
हिस्सो अलग राखूँ, हिस्सो अलग
अच्छा, अगर जिका किसान देख रिया है बे लोग जैविक खेती करनी चाहे तो बे भी किन तरीके करनी चाहिए?
करे तो यूँ है कि मार्केट कहीं करे कि आजकल बेटा कहीं करे कि मैं जैविक खेती भेजो न बे बिना जैविक वाला ले परो न बेच दे न मारो नाम ले न वो खराबो कर दे, मारो मार्केट जैविक खेती वालो चलन नहीं दे, क्योंकि दलाल है मिल पर आन कह दे कि भैया ये तो जैविक खेती रहा है और रासायनिक खेती रो आजा।
हम्म। हम्म।
इन वास्ते मार्केट रो कंट्रोल नहीं है, क्योंकि वो बुन भाव मने दे दे जन मारालो भाव बे जैविक रो देवे नहीं, जन देवा तो यूँ खास विशेष नहीं है कि भाई मिलना रो नहीं है, कहीं को बे माल ओ बजाय दे, मैं देवा सही को वो दे दे माल वो।
हम्म। बिल्कुल आपरी पीड़ा है जी वाजिब है।
हाँ।
और आ, खेत रे महीने अगर नॉर्मल छोटो किसान है, उनकने ज़्यादा खेत नहीं है, तो कहीं वो छोटी खेती हूँ आपरे मतलब एक सीमित मात्रा में खेती करन बड़ी इनकम ले सके?
ले सके, ले सके। छोटो दो बीघा ज़मीन है तो बहुत फ़सल ले सके, जैविक खेती करे, जैविक जो देवी रो छिड़काव करे तो जैविक खेती रो लावे और जैविक खेती रो खाद भी देवे पौधों में, तो बहुत अच्छी चीज़ है, उनमें बीमारी नहीं लगे, कीचड़ कई तरह रो फायदो है।
हम्म। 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 अच्छा, और आप जैसे काजरी में जाओ या कटे संस्थाओं में जाओ, कृषि वैज्ञानिक है बियर हाथ जाया करो, तो वे लोग आपने सलाह केड़ी दिया करे?
जाओ या सलाह ही देवे कि भाई जैविक खेती करो और कम खर्चा री चीज़ करो, बहुत अच्छी तो इनकम है।
हम्म। हम्म।
राजस्थान में पानी की कमी है, कम पानी की चीज़ करो और मन बाजरी भी कम पानी री देवे है जीरा भी नब्बे दिन दे दियो मने।
अच्छा। हम्म।
काजरी बहुत बच्चे बहुत सहयोग है काजरी भारत सरकार।
दोस्तों आप अगर खेती रे मोइने नया नया प्रयोग कर सको तो ए जी का किसान है लक्ष्मण राम जी अनोखा प्रयोग करे। अगर किन्हीं किसान रे कने जमीन नहीं है तो जी की mushroom री खेती है काफ़ी एक तरीके how low cost में कम पैयार में हो जावे और इनकम भी अच्छो स्रोत है। देख सको लक्ष्मण जी रे जी को फार्म हाउस माते एक छोटी सी जगह और जी वो कच्चो बनियोड़ो है मकान है ये पड़ो है इन महीने जी की थैली और महीना mushroom री खेती है। देख सको mushroom रा जी का फूल है बहुत बड़ा बड़ा है। लक्ष्मण जी आज की mushroom री खेती है आ कितने टाइम कर रही हो आप?
आज दो साल है गई हियाले करी एर शियाले करी।
अच्छा। हम्म। अच्छा इन वास्ते की कर कहीं बीज करना करना चाहिए?
इनो बीज तो चौको सौकला साहब बनावे है।
हम्म।
एक पावरा दो डेढ़ सौ रुपया लेवे वो।
हम्म।
अरे उठू लिया मने तो काजरी वाला देवे लान फिर पैसा नहीं लेवे।
हम्म।
और मन कहो अगर करो हेंगो ने आप ही भी करो जो को कम ज़मीन है वे तो मजदूरी करे।
हम्म। इन्हें तो ज़मीन री ज़रूरत नहीं है।
कोई ज़मीन की ज़रूरत नहीं है एड़ो पड़ो है एड़ो छपरो है उनमें।
हम्म।
भाई दिवाली हूँ गर्मी आवे नहीं जब तक आ चले।
अच्छा इन थैली और मोइने कहीं कहीं गालीड़ो है की कर करनी चाहिए?
इनमें तो खाक लो गंवारी भूसी खाक लो।
हम्म हम्म।
और खाकला में केमिकल आया करे एक डोलर में खाकलो भिंजो दो जने केमिकल नेक दो मैं अरे एक बाविस्टिन मामूली मामूली नेक जो जने खाकलो धुप जाए साफ़ है जा।
हम्म।
खाकलो पाछो थैलियों है खत्म करो जने खाकलो एड़ो रड़ो नहीं रह जाया करे।
हम्म।
और पछे उन्हें भरो जने तो इतनी भरी है तीन इंची भरी दो चार दोना भड़ नेक दो चार इंची भरी दस दोना भड़ नेक दो दबा भरी ना आप ये टेर दो।
हम्म। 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 अच्छा इन्हें टेरन वास्ते जिको बार बार इन्हें खोलनी पड़ेगी या एक बार दोना?
आका कोई खोलने नो काम ही नहीं कदी।
हम्म।
जब तक बह जी तो खोलनो काम नहीं है। पहाड़ है नहीं आ छत कणी भिंजो दो कोई दो चार दिन हो जो को ठंड रहे जने ज़्यादा आवे।
अच्छा तो आ कहीं भाव जाया करे आ बेचो आप?
अच्छा पाँच सौ रुपये किलो जाए हो।
अच्छा बहुत कम पैसा महीने बड़ी इनकम ले सको।
दस बारह रुपया रो खर्चो है एक थैली रो।
हाँ।
एनो कर सके मजदूरी शियाले शियाले।
अच्छा कितना टाइम पक जावे आ कई ठा पड़े के पक्योड़ी है मैं?
आ तो आ यूँ ऐसा कि बीस दिन तो आ बाहर आवे कोनी।
हम्म। हम्म।
इक्कीसवें दिन आ बाहर आ जा अपना आप जने इतनी के नहीं दो दिनों काट देनी चाहिए ज़्यादा करे जने थोड़ी काली पड़ जाए पछे काम री कम रहे।
हम्म। हम्म।
और बिल्कुल एन सफ़ेद और सफ़ेद ले लेनी सा एडी आ एडी सफ़ेद और सफ़ेद ले ले बहुत अच्छा पैसा मार्केट में देवे।
हम्म। हम्म। अच्छा।
यूँ काली नहीं पड़नी चाहिए ताकि हूँ लेना आप रे कोतड़ी में पैक कर और मार्केट में तो बिके कम है होटल वाला भाई नेशनल हैंड वाला लेवे।
हम्म। ठीक बड़ी होटल है और काफ़ी इनकम मिल सके। सिर्फ दस बारह, आप देखिए सिर्फ दस बारह बारह रुपये जी को खर्चो है इन मत आया करे और पाँच सौ सात सौ रुपया किलो आ जाया करे। और यह जी का फूल देख रहे हो काफ़ी मतलब एक तरीके विटामिन की काफ़ी मात्रा होया करे इन महीने। और ये देखो लक्ष्मण जी रात में और काफ़ी ए लोग है जी का यहाँ मार्केट प्रॉपर नहीं मिले, लेकिन फिर भी यहाँ जी को जोश जज्बो है और खेती के बारे में जी की अनोखी चीज़ों है कर रही है उपज अपने आप में ही अनूठी है।
एक बात और है, इसको सब्जी बनावे कोई जॉइंट है पुराने लागोड़ी है, कोई दूजी बीमारी भी काटे और इनमें छिया रे मैं हुको दे नी, कपड़ो माथे रखन छिया में हुको दे न पछे उनो पाउडर बना डब्बा रे मैं रख दे और दूध रे महीने पिए तो दम नहीं उपड़े। दमरी बहुत उस्ताद है, सांस बिल्कुल नहीं भरी जाए आप दम है नहीं वो तो उसको तैयार कर दे।
हम्म। निकाल बिल्कुल। आप देख सको लक्ष्मण जी रे जी के फार्म हाउस में है आ mushroom री खेती है, अनोखी कृषि है। आ कितना टाइम हो गया आपने लक्ष्मण जी करता ने?
आई मैंने दो साल लगी करता।
अच्छा, तो इनो कितनी का इनकम होया कर?
इनमें तो यूं ऐसा थोड़ा मार्केट रो समस्या है।
हम्म।
और भी जे होटलों में जाए पाँच सौ रुपये किलो बिके है और कोई एक चौका वाला लेवे है भाई सौकला साहब डेढ़ सौ दो सौ रुपये किलो, पर हमें मार्केट थोड़ो कमजोर है ले नहीं।
हम्म। इनमें की कर कहीं पौधा लगाना पड़ेगा कहीं हिसाब करना?
इनमें कहीं कोई एक दस रुपये रो खर्चो है कि एक ओडा खाकलो है नी गंवारी भूसी जिकन में आठ थैली भरी जे, आठ थैली रा दस रुपया में एक थैली रो खर्चो है इनमें, सिर्फ दस रुपयों में एक थैली है तो डेढ़ किलो mushroom पैदा हुए इनमें। बीस दिनों हरू है और आप रे दो बार आवे डेढ़ किलो दो किला। आज आ दिवाली हूँ आ हमें फरवरी तक आवे पछे अपन मौसम चेंज हो जा, इन वास्ते mushroom की खेती दिवाली हूँ सर्दी पड़े जना हेवे।
अच्छा, इना ये बीज है की कर लगाया करो?
इनो बीज है गंवारो ही बीज बनावे, गंवारो लापी टाइप रो बीज बनावे सौकला साहब बूटून लावा में एक पावरा और डेढ़ सौ रुपया लेवे।
हम्म। अच्छा,
वो बीज एक पाव में आठ थैली भरी जे, सिर्फ पंद्रह दस बारह रुपया रो खर्चो है एक थैली में डेढ़ किलो mushroom पे हेवे।
आ देख सको mushroom री खेती एक तरीके अनोखो प्रयोग है और जिको लक्ष्मण जी रे फार्म हाउस में आओ और काफी वैज्ञानिकों री सलाह ले और अनोखो तरह री खेती रा जिका प्रयोग है आप देख सको।
बड़ी एक ही दो सौ ढाई सौ ग्राम रे एक ही फूल ढाई सौ ग्राम रो आयो है ये।
तो आपने आ स्टोरी केड़ी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइजो।